Hello students, good morning, welcome to the Hindi class, standard 5th So today हम पढ़ेंगे part 1st हम भारत के भरत हम भारत के भरत खेलते शेरों की संतान से कोई देश नहीं दुनिया में बढ़कर हिंदुस्तान से इस मिट्टी में पैदा होना बड़े गर्व की बात है साहस और वीता अपने पुर्खों की सौगात है तो इन पंक्तियों का अर्थ है कि जैसे जो भरत थे वो बहादूर थे शक्तिशाली थे उसी तरह हम भी भारत की संतान हैं जो की शेरों से केलने का साहस रखते हैं और हमारा हिंदुस्तान से बढ़कर कोई भी दुनिया में इतना साहसी देश नहीं है और भारत की मिट्टी में पैदा होना हमारे लिए क्या है बड़े गर्व की गौरव की बात है साहस और वीरता जो हमें क्या है अपने पूरवजों से मिले हैं उपहार के तौरपा अब है हमारा सेकंड इस्टेंजर बड़ी बड़ी जो आलाओं से कम नहीं यहां चिंगारियां काटे पहले फूल बाद में देती हैं फुलवारियां कभी दहकते कभी मैकते जीते मरते शान से कोई देश नहीं दुनिया में बढ़कर हिंदुस्तान से और यहां बड़ी बड़ी जो आलाओं से कम नहीं चिंगारियां से मतलब है यानि जैसे छोटी छोटी चिंगारियां भी बड़ी जो आलाओं से कम नहीं होती हैं यहां कर जो बच्ची हैं वो भी बहुत वीर हैं और जिस तरह किसी बाग में फूल आने से पहले काटे आते हैं उसी तरह हमारे जीवन में भी क्या है? पहले संगर्श आता है कभी देखते, कभी मेंकते नाले कभी हमें क्या है? अंगारों की तरह दहकना पड़ता है कभी फूलों की तरह हम मैखते हैं और हिंदुस्तान के लिए हम अपने देश के लिए शाम से जीते मरते हैं और कोई भी देश हमारे हिंदुस्तान से बढ़कर नहीं है हूँ समर में आगे आएं जब दी हम ललकार ने उंगली दातों तले दबाई अचरत से संसार ने सदियों से बनते आएं हम पन्ने इतिहास के त्याव और वलिदान हमारे व्रते हैं बारा मास के जब भी निकला हीरा निकला यहां किसी भी फान से कोई देश नहीं दुनिया में बढ़कर हिंदुस्तान से कूर समर में आगे आए मतलब समर मीन सोथा युद्ध यानि जब भी हम युद्ध में आगे बढ़कर आएं और हमने गर्जना की यानि जो हमारे सामने है उसको ललका रहा तो इस हमारी वीरता को देखकर संसार ने क्या है दातों तले यानि अचरज ही किया है सदियों से बनते आएं हम पने इतिहास की यानि हमारी वीरता का जो इतिहास है वो सदियों से लिखा कया है त्याग और बलेदान हमारे व्रत है यानि हम अपनी मात्र भूमी के लिए त्याग की और बलेदान की भावना रखते हैं जब भी निकला हीरा निकला यहां किसी भी खान से यानि हमारी भारत भूमी में क्या है हमेशा हीरे ही निकले है जैसे कि आप जानते हैं हमारी मिट्टी में भारत की कई देश बक्तों ने जन्म लिया है कोई देश नहीं दुनिया में बढ़कर हिंदुस्तान से यानि संसार में कोई भी देश हिंदुस्तान से बढ़कर नहीं है यह दर्ती जो मा है अपनी हमें जयान से प्यारी है हर बालक के जिम्में इसकी चौकस पहरेदारी है बोलो मेनत खूख करेंगे कटन परिक्षा आई है मा का दूद पिया जो है सौगंद उसी की खाई है इसी उम्र में परिचे पाले हम श्रम से बलिदान से कोई देश नहीं दुनिया में बढ़कर हिंदुस्तान से यह दर्ती जो मा है अपनी यानि जो हिंदुस्तान यानि भूमी है हिंदुस्तान की वो हमें क्या है जान से भी प्यारी है हर बालक के जिम्में इसकी चौकस पहरेदारी है यानि सभी युवाओं को ये जिम्मेदारी लेनी होगी कि हमें अपने देश की साफदानी करनी है रक्षा करनी है बोलो मेहनत खूप करेंगे कटिन परिक्षा आईए यानि अब हमारे देश की रक्षा करने का समया है तो हम उसके लिए क्या करेंगे खूप परिश्रम करेंग मा का दूद पिया जो सौगंध उसी की खाई है यानि जिस मा का हमने दूद पिया है उसकी सौगंध खाकर हम देश की रक्षा करने के लिए तैयार हूं इसी उम्र में परिचे पा लें हम श्रम से बलिदान से यानि अभी हम छोटे हैं तो हमें इसी उम्रों में श्रम करना और वलिदान करना सीखना होगा कोई देश नहीं दुनिया में बढ़कर हिंदुस्तान से संसार में कोई भी देश हिंदुस्तान से बढ़कर नहीं है